मेरे परिवार जनो, आज मैं रेलवे के अपने परिश्रमी करमेचारियों से भी एक बात कहूँगा, जब कोई दूसरे शहर या दूर किसी जगर से यात्रा करके आता है, तो उससे सबसे पहले यही पूछा जाता है कि सफर कैसा रहा, वो व्यक्ति सिर्फ अपने सफर का अनुभवी नहीं बताता, वो घर से निकलने से लेकर मंजिल तक पहुँचने के पूरी बात करता है, वो बताता है कि रेलवे स्टेशन कितने बदल गए हैं, वो बताता है कि ट्रेनों का परिचालन कितना व्यवस्तित हो गया है, उसके अनुभवों में टीटी का वहवार, उसके हाथ में कागज की जहग, टैबलेट, सुरक्षा के इंतजाम, खाने की क्वालिटी, साब प्रकार की बाते होती हैं, इसलिए आपको रेल के हर कर्मचारी को इस दब ट्रावेल के लिए यात्रियों को अच्छा अनुभव देने के लिए लगातार संबेदन सिल रहना होता है, और आजकल ये बातें जब सुनने को मिलती है कि इतना अच्छा हुआ, इतना अच्छा हुआ, इतना अच्छा हुआ, तो मन को एक खुशी मिलती है, और इसलिए मैं ऐसे जो प्रतिबद रेल कर्मचारी हैं, उनकी भी जी जान से बढ़ाई देत करता हूँ, मेरे परिवार जनों, भारतिय रेलिवे ने स्वच्छता को लेकर जो नए प्रतिमान गड़े हैं, उसे भी हर देश वासे ने नोटिस किया है, पहले की अपेक्षा, अब हमारे स्टेशन्स, हमारी ट्रेने कहीं जादा साफ रहने लगी है, आप जानते हैं, गांधी जैनती दूर नहीं है, स्वच्छता के प्रती गांधी जी का जो आंगर था, वो भी हम जानते हैं, स्वच्छता के लिए किया गया हर प्रयास, गांधी जी को सच्ची स्रद्धांजली है, इसी भावना के साथ, अपसे कुछ दिन बाद, एक अक्तुबर को सुबह दस बजे, याद रखिए, एक अक्तुबर को सुबह दस बजे, स्वच्छता पर एक बहुत बड़ा आयोजन होने जा रहा है, देश के कोने कोने में हो रहा है, और देश वाच्छों के नित्रुत्म में हो रहा है, मेरा आप से आगर है, बहुत आगर है, आप भी स्वच्छता के इस अभ्यान से जुरुर जुड़े, एक तारीक दस बजे का समय अभी से पक्का कर लीजिए, गांधी जन्ती पर हर देश वाच्छी को खादी और स्वदेशी उत्पादों की खरीद का मंत्र भी दोहराना चाहिए, दो अक्तूबर को गांधी जन्ती है, 31 अक्तूबर सदार वलब भाई पर्टेल की जन्ती है, एक प्रकार से पूरा महना हम प्रयत्य पुर्वक खादी खरी दें, हैंडलूम खरी दें, हैंडीक्राप खरी दें, हमें लोकल के लिए ज्यादा से ज्यादा वोकल होना ही है साथियों मुझे विश्वास है कि भारतिय रेल और समाज में हर स्तर पर हो रहा बड़लाव विख्षिद भारत की और एक महत्वकून कदम साबित होगा